नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel RaVIN SIR पर। एक आवश्यक सूचना है आप लोगों के लिए कि वर्तमान में यूपीएससी, स्टेट पीएससी या अदर Competetive exam में भूगोल का map का रोल दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है और इसी को ध्यान में रखते हुए हम भूगोल की map की एक श्रृंखला शुरू करने जा रहे हैं जिसका नाम है ज्योग्राफी थ्रू map. और इस क्रम में सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे विश्व की राजधानियाँ, विश्व के प्रमुख देशों की राजधानियाँ, जिससे एक क्वेश्चन आपको किसी भी एग्जाम में मिलेगा। यूपीएससी में मैचिंग आएगी वहाँ से, ए लिस्ट बी लिस्ट करके क्वेश्चन पूछा जाता है। एक तरफ कंट्रीज दे दी जाते हैं, एक तरफ उसकी CAPITAL CITY दे दी जाती और उसको मैच करना होता है। छोटे एग्जाम में वन लाइनर क्वेश्चन आता है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये जो श्रृंखला हम शुरू कर रहे हैं इसमें हम पूरा विश्व का map पढ़ाने का प्रयास करूँगा, उसमें जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें बनती हैं। तो इस श्रृंखला में सबसे पहले आज हम लोग विश्व की देशों की राजधानियाँ कवर करेंगे और आज सबसे पहले दक्षिण अमेरिका के देशों की राजधानियाँ देखेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, map वहाँ पर लगा हुआ है और इस map के थ्रू हम आपका क्लियर करेंगे। तो ये लेक्चर नंबर एक होगा। तो आज से इसको हम शुरू करते हैं और अगर आप इसको सही से मेरे लेक्चर को देखते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ होने वाला है। ओके, तो बिना किसी देरी के आज हम शुरू करते हैं और आज आप लोग इसके माध्यम से बहुत कुछ सीखने का प्रयास आप लोग करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले map को मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ स्क्रीन पर और सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ये वेनेजुएला का काराकस। ये काराकस यहाँ पर स्क्रीन पर लगा हुआ है। काराकस वेनेजुएला का CAPITAL CITY है और ये अटलांटिक ओशन के किनारे है जस्ट। और ये अटलांटिक ओशन का यहाँ पर मार्जिनल सी है जिसको हम लोग कैरेबियन सी कहते हैं, तो उसके जस्ट किनारे है। तो अटलांटिक महासागर के तट पर है और ये देश का सबसे बड़ा नगर है और या पोर्ट सिटी भी है, क्योंकि समुद्र के किनारे है इसलिए ये पोर्ट सिटी है। तो ध्यान ये रखना है कि किस महासागर के किनारे है, अटलांटिक महासागर, और वहीं पर उसका जो मार्जिनल सी है जिसे हम कैरिबियन सी कहते हैं, तो उसके किनारे है। और ये देश का प्रमुख औद्योगिक केंद्र है और ये यहाँ पर पेट्रोलियम को रिफाइन करने के कारखाने लगे हैं, यानी तेल शोधक कारखाने बड़े-बड़े यहाँ पर लगे हैं। इसका मतलब है कि वेनेजुएला के पास बहुत सारा ऑयल रिजर्व होता है, है ना। तो दक्षिण अमेरिका में ये एक ऐसा कंट्री है जिसके पास तेल के बड़े भंडार हैं। ये अगर आप देखेंगे यहाँ पर एक झील है जिसका नाम है माराकेबो, इस जगह इसके आसपास बहुत सारे पेट्रोलियम रिजर्व हैं।
ठीक है, तो ये किसके लिए जाना जाता है? कंट्री पेट्रोलियम रिजर्व के लिए जाना जाता है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट CAPITAL CITY की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ये आप देखेंगे लिखा है क्वेटो, ये map में क्वेटा लिख गया है, ये एक्चुअल में क्वेटो है। और ये जो क्वेटो है ये इक्वाडोर की कैपिटल है, इक्वाडोर का ये CAPITAL CITY है। और यहाँ से जाता है इक्वेटर, वन मिनट, यहाँ से इक्वेटर पास होता है इस जगह से, तो इसको कहते हैं विषुवत रेखा। तो विषुवत रेखा के किनारे ये बसा हुआ शहर है वेनेजुएला, इसका आपका इक्वाडोर का CAPITAL CITY है, विषुवत रेखा के पास स्थित है। यह संसार की दूसरी सबसे ऊंचाई पर स्थित राजधानी है। ऊंचाई पर स्थित होने की वजह से यहाँ का मौसम बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। वैसे तो गर्म होना चाहिए क्योंकि ये इक्वेटर के पास है, इक्वेटर के पास गर्मी होती है, बट ये गर्म नहीं है। रीज़न क्या है? रीज़न है ये बहुत ऊंचाई पर स्थित है, इस वजह से ये गर्म नहीं। तो मौसम यहाँ का सुहाना है और ये पर्यटन इंडस्ट्री के लिए जाना जाता है। ठीक है, तो पर्यटन यानी टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं, घूमते हैं, तो ये इसका इम्पोर्टेंस है। तीसरा जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट, अ, हम आपको बताने जा रहे हैं वो है ये देखिए, ये है ब्यूनस आयर्स, ये है देखिए ये Buenos Aires, Buenos Aires Argentina का CAPITAL CITY है। अर्जेंटीना SOUTH AMERICA का एक बहुत ही फेमस देश है। अब ब्यूनस आयर्स किस लिए फेमस है? एक तो उसका CAPITAL CITY है और दूसरा फेमस होने का कारण क्या है, यहाँ पर मीट प्रोसेसिंग यानी मांस, मांस उद्योग के लिए जाना जाता है। ये शहर मांस उद्योग के लिए, सॉरी एक मिनट, आ, वन मिनट, ये थोड़ा सा, आ, स्क्रीन से ये थोड़ा सा हट गया था। ओके ठीक है, तो ये ब्यूनस आयर्स, ठीक है, तो मांस उद्योग के लिए जाना जाता है। मांस उद्योग के लिए यहाँ पर कौन सी दशाएँ हैं? तो आप लोग जब जलवायु पढ़ेंगे तो अर्जेंटीना में टेम्परेट ग्रासलैंड पाया जाता है जिसको हम कहते हैं पंपास। क्या बोलते हैं? पंपास। तो पंपास ये घास का मैदान है, अर्जेंटीना में फैला हुआ है और ये टेम्परेट ग्रासलैंड है, ये शीतोष्ण घास का मैदान है। ये यहाँ पर मुलायम घास होती है, इसलिए यहाँ पर पशुपालन होता है और पशुपालन यहाँ पर होता है मांस उद्योग के लिए। तो यहाँ पर एक घास पाई जाती है अल्फा अल्फा, पंपास में घास पाई जाती है अल्फा अल्फा, जो बहुत ज़्यादा पोषक तत्वों से भरपूर होती है और जब यहाँ के जानवर उसे खाते हैं तो उनका मांस तेज़ी से बढ़ता है, यानी वज़न तेज़ी से बढ़ता है और उनको स्लॉटर हाउस में भेज दिया जाता है और उनको कटिंग करके उनको डिब्बे में पैक करके यूरोपियन कंट्री को एक्सपोर्ट किया जाता है। तो ब्यूनस आयर्स क्यों प्रसिद्ध है? तो वेनेजुएला का CAPITAL CITY है, सॉरी अर्जेंटीना का CAPITAL CITY है और मांस उद्योग के लिए जाना जाता है। तो मांस उद्योग के लिए क्यों जाना जाता है उसका मैंने आपको रीजन समझाया है। ओके, तो ये बात आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। फिर हम लोग बढ़ते हैं और थोड़ा सा ये देखिए, ये यहाँ पर एक शहर आपको दिख रहा है लापाज, जहाँ पर मैंने एरो लगाया हुआ है। लापाज एक शहर है, ये बोलीविया का है, ये CAPITAL CITY है और ये एंडीज माउंटेन पर बसा हुआ है ना, यहाँ पर एंडीज माउंटेन है, तो एंडीज माउंटेन पर बसा है इसलिए ये बहुत ऊंचाई पर है। तो दुनिया की सर्वाधिक ऊंचाई पर ये राजधानी शहर है बोलीविया का लापाज, ठीक है। और चूंकि ऊंचाई पर है इसलिए यहाँ का टेम्परेचर कम होता है, तो ये काफ़ी ठंडा है, ठंड पड़ती है यहाँ पर ऊंचाई पर बसे होने की वजह से। और दूसरा वहीं पर आप देखेंगे नीचे एक सुक्रे शहर लिखा हुआ है, ये सुक्रे बोलीविया की जुडिशियल CAPITAL CITY है, ठीक है, राजधानी, न्यायिक राजधानी शहर है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सैंटियागो। सैंटियागो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सैंटियागो शहर, ये आप देख पा रहे हैं, ये यहाँ पर सैंटियागो, ये चिली है, ये चिली यहाँ पर देश है जहाँ पर ये इसके मध्य भाग में बसा हुआ है, मध्य भाग में, तो मध्य चिली में। और एक चीज़ याद रखिएगा, मध्य चिली की जलवायु भूमध्य सागरीय जलवायु है। कैसी है? तो सैंटियागो का क्लाइमेट कैसा है? भूमध्य सागरी। कैसा जलवायु है यहाँ का? भूमध्य सागरी। तो जलवायु यहाँ का कैसा है? भूमध्य सागरी। और भूमध्य सागरी जलवायु में अंगूर की खेती होती है, सिट्रस फ्रूट्स होते हैं, नींबू प्रजाति के यहाँ पर फल वृक्ष पाए जाते हैं और यहाँ पर वाइन का प्रोडक्शन होता है, मतलब शराब का उत्पादन होता है। तो सैंटियागो चिली की राजधानी है और किस लिए फेमस है? ये फेमस है शराब उत्पादन का एक केंद्र है, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछा जाता है सैंटियागो की जलवायु कैसी है? भूमध्य सागरीय जलवायु है। भूमध्य सागरीय जलवायु की विशेषताएं क्या होती हैं? तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर सर्दी में वर्षा होती है, और ग्रीष्म ऋतु यहाँ का ड्राई होता है। और नींबू प्रजाति के फल वृक्ष यहाँ पर पाए जाते हैं। जैतून की खेती होती है और अंगूर की खेती होती है, इसलिए यहाँ पर अंगूर का ज़्यादा से ज़्यादा कंजम्पशन वाइन इंडस्ट्री में होता है। तो इसलिए सेंटियागो शराब उत्पादन के लिए फेमस है। ओके, आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हम लोग बात करते हैं मोंटेवीडियो की। तो ये मोंटेवीडियो यहाँ पर लिखा हुआ है, मोंटेवीडियो एक शहर है, ये आप देख पा रहे हैं ये, ठीक है। तो मोंटेवीडियो शहर यहाँ पर, ठीक। तो ये मोंटेवीडियो शहर उरुग्वे का है और ये इधर अटलांटिक ओशियन के किनारे है। और एक चीज़ यहाँ पर आप देखो, एक चीज़ आप यहाँ पर देख पाओगे, वन मिनट, ये यहाँ पर मैं आपको एक एरो, ये मैंने आपको ग्रीन कलर का एरो यहाँ पर लगाया हुआ है। ये अटलांटिक महासागर में स्थित एक एस्चुरी है जिसको हम लोग कहते हैं रियो डी ला प्लाटा। क्या बोलते हैं? Rio de la Plata, La Plata क्या बोलते हैं? रियो डी ला प्लाटा। तो रियो डी ला प्लाटा क्या है? ये एक एस्चुरी है और इसी एस्चुरी में पराना नदी गिरती है, तो अटलांटिक ओशियन में है। तो ये रियो डी ला प्लाटा एस्चुरी है, ये अर्जेंटीना और उरुग्वे के बीच में स्थित है। तो आपको बता रहा हूँ उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो, ये अटलांटिक ओशियन के किनारे है और इसलिए ये एक बंदरगाह शहर भी है, ठीक है, एक बंदरगाह शहर है और ये देश का, उरुग्वे का सांस्कृतिक और व्यापारिक केंद्र भी है। और यहाँ पर जो नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट बात है वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर पहला विश्व कप फुटबॉल खेला गया था उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग जॉर्ज टाउन की। जॉर्ज टाउन यहाँ पर ये आप देख पा रहे हैं, जॉर्ज टाउन, ये जॉर्ज टाउन, ये देखिए जॉर्ज टाउन, ये जॉर्ज टाउन गियाना की राजधानी है। गियाना एक शहर वो है कंट्री, तो अटलांटिक महासागर के किनारे है जॉर्ज टाउन। तो गियाना की ये कैपिटल है गियाना। कैसे लिखोगे? गियाना। तो गियाना ये देश है, यहाँ पर ये देश गियाना है, उसका ये CAPITAL CITY है और ये अटलांटिक ओशन के किनारे है। ओके, और यहाँ पर भारतीय मूल के बड़ी संख्या में लोग रहते हैं। अब यहीं पर हम लोग तुरंत देख लेंगे, एक शहर आपको दिखेगा पैरामारिबो। तो ये जो पैरामारिबो शहर है ये सूरीनाम कंट्री है। ये जो कंट्री है ये सूरीनाम, सूरीनाम। तो ये जो यहाँ पर आउटलाइन बनी है, सूरीनाम देश है, उसकी CAPITAL CITY पारामारिबो है और ये अटलांटिक महासागर के किनारे है। और ये चूँकि अटलांटिक महासागर किनारे है तो ये एक बंदरगाह शहर है, ये औद्योगिक और सांस्कृतिक नगर है और यहाँ पर भारतीय मूल के लोग बड़ी संख्या में रहते हैं। अगला CAPITAL CITY यहाँ पर हम लोग देखेंगे, ये आप देखो बगोटा, ये कोलंबिया का CAPITAL CITY है। कोलंबिया, कोलंबिया ये कंट्री है जो आउटलाइन यहाँ पर बनाई गई इस तरीके से, ये, ये आउटलाइन है ना, ये आप देख पा रहे हैं, ये कोलंबिया है। SOUTH AMERICA कंट्री कोलंबिया जो कॉफ़ी के उत्पादन के लिए जाना जाता है। और बगोटा इसका जो CAPITAL CITY है वो एंडीज पर्वत के बेसिन में स्थित है और ये कॉफ़ी उत्पादन के लिए जाना जाता है। ओके, अब हम लोग बात करते हैं पेरू की कैपिटल लीमा। ये आप देखो लीमा, ये लीमा दिखा, ये पेरू देश है, पेरू देश की कैपिटल लीमा। और ये प्रशांत महासागर के इस तरफ कौन सा ओशियन है, ये प्रशांत महासागर, ठीक है। तो प्रशांत महासागर के किनारे है, पेरू की राजधानी है और ये गोल्ड और सिल्वर का प्रमुख केंद्र है। यहाँ पर केमिकल, क्लॉथ्स, ऑटोमोबाइल और ड्रग्स के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट, ये CAPITAL CITY आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ, ये देखिए, ये पराग्वे का शहर है। ये वाला जो शहर है ये पराग्वे का शहर है, असेंसियन। तो असेंसियन ये दक्षिण अमेरिका का देश पराग्वे की राजधानी है और ये यहाँ का सांस्कृतिक और शैक्षणिक केंद्र भी है और ये एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। दूसरी जो यहाँ पर एक आपको इम्पोर्टेंट बात यहाँ जाननी है वो ये है कि जो पराग्वे कंट्री है ये SOUTH AMERICA का एकमात्र कंट्री है जो लैंड लॉक्ड है। लैंड लॉक्ड का मतलब होता है कि इसकी बाउंड्री कहीं भी ओशियन से टच नहीं होती है, तो ये चारों तरफ से लैंड से घिरा हुआ है, स्थल अवरुद्ध देश या भू आवेष्टित देश, अंग्रेजी में क्या कहते हैं, लैंडलॉक। तो ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया है यूपीपीसीएस में कि भू आवेष्टित देश कौन सा है, तो उसमें चार ऑप्शन दिए, उनमें से एक आपको छांटना था। तो ये SOUTH AMERICA में एक ही कंट्री है, पराग्वे, जो कि लैंड लॉक्ड है। ओके, अब हम लोग बात करते हैं SOUTH AMERICA का सबसे बड़ा कंट्री, इसे हम कहते हैं ब्राज़ील। ये आप देखेंगे तो ब्राज़ील का CAPITAL CITY आप देखोगे ये ब्राज़ीलिया है, लिखा होगा ब्राज़ीलिया, ठीक है। तो ये ग्रिड प्रारूप पर आधारित है, मतलब, अ, यहाँ से शहर के बाकी हिस्सों को कनेक्ट किया गया है और ये स्थापत्य कला का सर्वोत्तम उदाहरण है। यहाँ पर जो बात आपको जाननी है, वन मिनट, वन मिनट, हाँ ये थोड़ा सा मेरा स्क्रीन में, तुम बात कर रहे थे ब्राज़ीलिया। अब यहाँ पर जो जानना है वो इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर ये है कि यहाँ पर एक डांस फेमस है, इसका नाम है सांबा नृत्य, सांबा डांस। तो सांबा डांस ये कहाँ का है? ये ब्राज़ील में होता है, ब्राज़ीलिया में। तो सांबा डांस या, याद रखिएगा। दूसरा, जहाँ पर ब्राज़ीलिया बसा है ना शहर, वहाँ पर कैंपोस पाया जाता है, कैंपोस। तो कैंपोस क्या है? कैंपोस ये ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है, ये उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है कैंपोस। इसको ब्राज़ील में क्या बोलते हैं? कैंपोस। तो कैंपोस रीजन में बसा हुआ है ब्राज़ीलिया शहर। तो ये आपने देखा कि यहाँ की SOUTH AMERICA के जो कंट्री हैं उसकी आपने राजधानियाँ देखी। आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। तो यहाँ पर एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि देखिए, अ, यूट्यूब पे हमने ये पढ़ाने का प्रयास किया है जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ होगा, लेकिन कोर्स बहुत बड़ा होता है। अगर हम विश्व का भूगोल पढ़ाएंगे तो इसमें बहुत बड़े-बड़े लेक्चर लेने पड़ेंगे, जो यूट्यूब पे उतना संभव नहीं है। लेकिन यूट्यूब में मैं कोशिश करूंगा कि चीज़ों को शॉर्ट में कॉम्पैक्ट करके आपको दी जाए, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा लाभ हो। लेकिन अगर आपको डिटेल में पूरा भूगोल पढ़ना है, आईएएस के लिए, स्टेट पीएससी के लिए या जितने भी Competetive exam हैं उनको, अ, कोई भी क्वेश्चन आपका ना छूटे, बहुत सिस्टमेटिक तरीके से अगर आपको भूगोल करना है तो आप हमारा ऑनलाइन कोर्स परचेज कर सकते हैं जो हमारे ऐप पर उपलब्ध होगा। और ऐप का नाम है Ravindra's इंस्टीट्यूट के नाम से आप प्ले स्टोर पर जाएंगे और वहाँ से आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे और इस ऐप पर हमारा भूगोल का सिस्टमेटिक पूरा कोर्स मिलेगा, जिसमें हम आपको वीडियो के माध्यम से डिटेल में आपको पढ़ाएंगे और साथ ही साथ इन सभी चीज़ों का पीडीएफ फॉर्म में नोट्स भी अवेलेबल होगा। न केवल पीडीएफ फॉर्म में नोट्स अवेलेबल होगा, बल्कि उस टॉपिक से क्वेश्चंस कैसे बनते हैं तो उसके मॉडल क्वेश्चन आंसर भी आपको मिलेंगे, जिससे कि आपका यूपीएससी, स्टेट पीएससी और कोई भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करने वाला एग्ज़ाम हो, उससे क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो उस कोर्स को आप परचेज़ कर सकते हैं और बहुत कम प्राइस में बहुत बेहतरीन वहाँ पर कोर्स तैयार किया गया है। अगर आपको कोई डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है तो हमारे आप इस नंबर पर, व्हाट्सएप नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, तिरासी अठारह सत्तावन छब्बीस पचानवे पर। इस स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कांटेक्ट करके हमसे पूरा कोर्स आप परचेज कर सकते हैं बहुत सिस्टमेटिक तरीके से। ये मेरा वादा है कि उसको करने के बाद आपका भूगोल में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल बहुत डिटेल में आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग और आप इंतज़ार करिएगा अगले लेक्चर का।